वेलकम टू गोल्डीज कीचन अगर आप मेरा लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब का बटन क्लिक करके मेरे चैनल पे आप सब्सक्राइब हो जाएए और बेल आइकन को क्लिक करके आप मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन पा सकते हैं करना वा है कारे कीरीफिकेशन कीस क्लिक का तो तो चलिए हम बना लेते हैं क्यापेशिनों क्याना के लिए हमें संतीन इंग्रिडियांस ही ज़राद पड़ेगी यहां पर मैंने 2 चमच कॉफी पाउडर लिया है कॉफी से डबल यहां पर मैंने 4 चमच शूगर लिया है और 2 कप यहां पर दूद दिया है जिसमें मैंने बिल्कुर भी पानी आट नहीं किया है तो चलिए फ्रेंच हम बना लेते हैं Very Simple और Very Easy Cappuccino कोफी पाउडर और शुगर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पर हमने कोफी पाउडर और शुगर को अच्छे से मिक्स कर लिया है आप कैपेचुनो जब भी बना रहे हूं तो आप इसे तीन तरीके से बना सकते हैं आप चाहें तो इसी चम्मच के सहारे इसी में आप दूर डाल कर आप इसे फैंट सकते हैं दूसरी बात, आप इसे हैंड ब्लेंडर के सहारे भी एजली बना सकते हैं बट फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को उससे भी इजी मेथट बताऊंगी यहां पर हमें इस बॉटल के जरुरत पड़ेगी, यह कोई भी पेपसी थमसब की बॉटल आप ले सकते हैं, यह आधा लिटर की है, आप चाहे तो इसे छोटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट बढ़ा मत लीजिए, तो चले फ्रेंज, हम स्टार्ट करते हैं, अपना कैपेच् सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस कार्ट बोर्ड पर इस मिक्षर को रख देंगे, थोड़ा थोड़ा करके हमें रखना है, ताकि यह इसली इसमें चला जाए, यहां पर हमने मिक्षर को डाल दिया है, आप देख सकते हैं, अब हम इस तरह इसे बंद करके, थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, अब हम इस बोटल को उपन करेंगे, और इसमें हम दो चम्मच पानी डाल देंगे, और इस तरह बंद कर देंगे बोटल को और इसे इस तरह शेक करेंगे, आप देख रहे हैं, जाग बनना शुरू हो रहा है, इसे हमें लगबग 2 मिनट तक, कम से कम 2 मिनट तक और जादा से जादा 3 से 4 मिनट तक इसे इसी तरह शेक करना है, जब तक हम इसे शेक करते हैं, साइड बाइ साइड हम दूद को गरम होने के लिए रख देंगे, दो से 3 मिनट पूरे हो चुके हैं, और यहां पर मैंने इसे अच्छे से शेक कर लिया है, एक क्रीमी टेक्शर बना लिया है, आप देख सकते हैं, अब मैं इसे ओपन करती हूं, और हम क्यापेचिनो बना लेते हैं, हमारा मिल्क भी गरम हो चुका है, तो चलिए एक कप रख लेते हैं, इसमें हम यह क्रीमी टेक्शर वाला कॉफी और शुगर का मिक्श्र डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, अब हम मिल्क डालेंगे, अब हम एक चम्मच के सहारे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हमने मिल्क में कोई भी शुगर नहीं डाला है, एक बार और हम इस क्रीमी टेक्श्चर को डालेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो लीजे प्रेंट्स, तयार है हमारा गर्मा गरम कैपेचीनो, आप देख सकते हैं, तो चली हम इसे थोड़ा सब डेकोरेट कर देते हैं, यहां पर मैंने कार्ड बोर लिया है, इसे हाट शेफ में कट कर लिया है, हम इसे इस तरह इसके उपर रखेंगे, और अब हम एक चन्नी लेंगे, इसमें हम कॉफी पाउडर डाल देंगे, और इसे अच्छे से इस तरह डाल देंगे, तो लीजे फ्रेंज, रडी है, हमारा गर्मा गरम कैपेचीनो, आप इसे जरूर ट्राइ करिए, अपने फ्रेंज को पिलाईए, और वावा ही पाईए, तो चलिए फ्रेंज, इसी तरह देखते रहे मेरे वीडियो, लाइक करिए, शेर करिए, सस्क्राइब करिए, और फ्रे तक्यू फ्रेंग्स, बाइए!